Hlw friends, आज हम बात करेंगे Bsc 3rdsemesterchemistry syllabus, ठीक है। Bsc 3rdsemesterchemistry का पूरा syllabus देखेंगे, ठीक है, कि कौन-कौन से चैप्टर हमें पढ़ने हैं। देख सकते हो chemical dynamics and coordination chemistry जो हमारी बुक है, ठीक है, उस पर देखेंगे आपका syllabus क्या है, कौन-कौन से यूनिट्स आपको पढ़नी है, ठीक है। तो बात करें 8 यूनिट्स हैं, उन सारी यूनिट्स को आपको बताएंगे और उन पे क्या-क्या पढ़ना है, सब कुछ इस video पे देखेंगे, ठीक है। तो ये इसका इंट्रोडक्शन वीडियो होगा, ठीक है। तो यार प्लीज़ video को आखिरी तक देखना, ठीक है। अगर syllabus पता चल जाएगा तभी हम अगली video से आगे पढ़ाई भी स्टार्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो चलो देखते हैं Bsc 3rdsemesterchemistry का syllabus, ठीक है। तो देखो च-, आपकी जो बुक है, बुक का नाम है chemical dynamics and coordination chemistry, ठीक है, ये आपकी बुक है। और इस पे बात करें इसके syllabus पे, तो syllabus पढ़ने में आपको 8 यूनिट, 8 चैप्टर हैं आपके, ठीक है, 8 चैप्टर पढ़ने हैं और इन ही 8 चैप्टर से आपके 75 नंबर का पेपर आएगा, ठीक है, इन्हीं 8 चैप्टर से। तो चलो बात करते हैं एक एक करके कि कौन-कौन से चैप्टर हमें पढ़ने हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं। तो देखो इसका जो पहला चैप्टर हमारा Bsc 3rd semester का चैप्टर 1, ये है केमिकल काइनेटिक्स, ठीक है, रासायनिक बलगतिकी आपका यूनिट 1 है, जिस पे आपको पढ़ना क्या-क्या पड़ेगा। देखो केमिकल काइनेटिक्स में आपको रिएक्शंस के बारे में पढ़ना पड़ेगा, मतलब अभिक्रियाओं के बारे में। इसमें आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, अभिक्रिया की दर, अभिक्रिया की कोटि, मतलब उस पे आपको संक्रियण ऊर्जा के बारे में और जितने भी प्रथम कोटि की अभिक्रिया, शून्य कोटि की अभिक्रिया, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको चैप्टर 1 पे पढ़ना है, ठीक है। केमिकल काइनेटिक्स पहला चैप्टर। दूसरा है यूनिट 2 केमिकल इक्विलिब्रियम, ठीक है, प्रावस्था, सॉरी आपका ये आपका केमिकल है तो रासायनिक साम्य, फेज इक्विलिब्रियम ये आपका प्रावस्था साम्य है, ठीक है। तो ये वाला चैप्टर आपका रासायनिक साम्य है, जिस पे आपको क्लासियस क्लेपिरॉन समीकरण के बारे में और क्लेपिरॉन समीकरण क्या होता है, ठीक है, और आपको कैसे रासायनिक साम्य की क्रिया होती है उसके बारे में पूरा आपको समझाएंगे केमिकल इक्विलिब्रियम पे, ठीक है। तो ये यूनिट 2 है आपका, ठीक है। देख सकते हो आप आपका जो चैप्टर है 2 रासायनिक साम्य, जिसपे हमें क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा, द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम, क्लासियस समीकरण, क्लासियस क्लेपिरॉन समीकरण, ठीक है, इन सब के बारे में आपको किस चैप्टर पे पढ़ना है, चैप्टर 2 पे, ठीक है। और तीसरा चैप्टर हमारा है फेज इक्विलिब्रियम, ठीक है, प्रावस्था साम्य। यूनिट 2 था रासायनिक साम्य, यूनिट 3 है फेज इक्विलिब्रियम प्रावस्था साम्य, ठीक है, जिसपे आपको जल तंत्र के बारे में पढ़ना है, कार्बन डाइऑक्साइड तंत्र के बारे में, मतलब इस पे आपको मतलब एच टू ओ सिस्टम के बारे में और आपका कार्बन डाई सिस्टम, इन सब के बारे में, और आपका प्रावस्था नियम क्या होता है उसके बारे में भी आपको यूनिट 3 पे पढ़ाएंगे, ठीक है। तो मतलब अभी केवल syllabus के बारे में जान लो। अभी आपको बहुत ही जल्द आपका जो चैप्टर है इन सारे इन सारे चैप्टर्स का आपको एक एक टॉपिक पढ़ाएंगे, ठीक है। तो बस आपको करना क्या है यार, वीडियो को सबके पास जरूर शेयर करना, ठीक है, अपने दोस्तों के पास शेयर करना जिससे उनको भी पता चल सके, ठीक है। और जितना ज़्यादा आपका सपोर्ट रहेगा उतनी ही जल्दी आपकी क्लासेज भी स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो यूनिट थ्री आपका फेज इक्विलिब्रियम हो गया और यूनिट फोर हमारा काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेज, ठीक है, गैसों का गतिज सिद्धांत। कौन सा है? गैसों का गतिज सिद्धांत, ठीक है। देख सकते हो यूनिट फोर गैसों का गतिज सिद्धांत, kinetic theory of gases, van der Waals समीकरण, इन सबको मतलब पूरा आपको जो अवस्था का वांडरवाल्स समीकरण जो मतलब संशोधित रूप होता है उसके बारे में पढ़ना है, आयतन संशोधन, ये सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। तो इन सबको आपको बताएंगे, ठीक है। जो गैसों के सिद्धांत होते हैं उनके बारे में इस यूनिट फोर पे पढ़ना है। तो यूनिट वन है केमिकल काइनेटिक्स, रासायनिक बलगतिकी, दूसरा है रासायनिक साम्य, तीसरा है प्रावस्था साम्य, चौथा है आपका गैसों का गतिज सिद्धांत, ठीक है। तो ये चार यूनिट हो गए। अब पांचवा यूनिट देखो, ठीक है। तो यूनिट फाइव अगला है हमारा यूनिट फाइव लिक्विड स्टेट, ठीक है, द्रव अवस्था, जिस पे हम आपको द्रवों की संरचना के बारे में, द्रव क्रिस्टल के बारे में, इन सब के बारे में आपको यूनिट फाइव पे बताएंगे, ठीक है। तो ये यूनिट फाइव हमारा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पूछे जाते हैं इससे क्वेश्चन भी। अगला यूनिट सिक्स कोऑर्डिनेशन Chemistry, उपसहसंयोजक रसायन, ठीक है। इस पे तो आपको पता है वही उपसहसंयोजक यौगिक के बारे में, जैसे के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स, ठीक है, इसके बारे में आपको, और इसके जो आई यू पी ए सी नामकरण और आपका जैसे आपका जो होता है वर्नर का सिद्धांत हो गया, वो सारे पढ़ने इस पे, कोऑर्डिनेशन Chemistry, उपसहसंयोजक रसायन पे, ठीक है। एक एक टॉपिक पढ़ाएंगे, टेंशन ना लो, ठीक है, ठीक है। और अगला तो आपका चैप्टर है unit seven theories of coordination chemistry, मतलब कि आपका उपसहसंयोजक रसायनों के सिद्धांत, जो जो इस पे कौन कौन सी थ्योरी है, जैसे आपकी आपका जैसे वर्नर का सिद्धांत हो गया और आपका क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत हो गया, ठीक है, इन सारे थ्योरी को आपको इस पे पढ़ाएंगे, ठीक है, यूनिट सेवन पे। इसी टाइप से आपका यूनिट एट है इनऑर्गेनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी एंड मैग्नेटिज्म, ठीक है, इनऑर्गेनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी एंड मैग्नेटिज्म, इसमें तो आपको पूरा स्पेक्ट्रोस्कोपी के बारे में ही पढ़ना है, ठीक है, स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या है और इसके सिद्धांतों के बारे में, ठीक है। तो अभी टेंशन ना लो, एक एक टॉपिक पढ़ाएंगे, बता रहे हैं आपसे, ठीक है। तो देख सकते हो unit five liquid state, unit six coordination chemistry, theories of coordination chemistry और आपका इनऑर्गेनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी एंड मैग्नेटिज्म, ठीक है, मतलब स्पेक्ट्रोस्कोपी का सिद्धांत और ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये है आपका जो बुक है हमारी chemical dynamics and coordination chemistry, जो एट यूनिट आपको पढ़नी है, ठीक है। तो देख सकते हो भाई। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि जब आप हम लोग इसे स्टार्ट करेंगे पूरा आपकी बुक को तो आपके पास नोटिफिकेशन वीडियो की तुरंत आ जाएगी, ठीक है। बहुत ही जल्द आपको इसकी वीडियोज भी मिलने लगेंगे, ठीक है। तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, ठीक है।